हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आप सबका मेरे चैनल पर बहुत बहुत वेलकम। तो बच्चों, आज हम करेंगे क्लास सेकंड की EVS book My living World, उसका चैप्टर नंबर सेकंड है more on personal cleanliness and good habits. ये चैप्टर को मैं एक्सप्लेन करूंगी, डिफ़िकल्ट वर्ड्स आपको साथ साथ में बताऊंगी और वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। पूरा चैप्टर हम अच्छी तरह करेंगे और नई नई चीज़ें सीखेंगे। तो पिछला चैप्टर कवर करने के लिए आप मेरे चैनल पर वीडियो देख सकते हैं। ये लास्ट ईयर हमने क्या किया था, बॉडी पार्ट समझे थे फर्स्ट की बुक में, तो सेकंड की बुक में हम ये चैप्टर करेंगे। To be healthy it is very important to keep our body clean. बच्चों, तंदुरुस्त हेल्दी रहने के लिए सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि हम अपनी बॉडी को फिट रख सकें, हम अपनी बॉडी को साफ़ सुथरा रख सकें। हाँ, अगर हमारे फॉर एग्जांपल हैंड्स ही क्लीन नहीं हैं तो क्या हम तंदुरुस्त रह सकते हैं? बिल्कुल नहीं। वो हैंड्स ही हमारे माउथ में जाएंगे और सारी गंदगी हमारी बॉडी में। तो देखिए कैसे किन किन कारणों से हम अपने बॉडी को साफ रख सकते हैं। फर्स्ट ये पिक दी हुई है एक लड़के की। We brush our teeth twice a day. We wash our mouth after every meal. हमें ब्रश कब करना चाहिए? दिन में दो बारी। जब आप सुबह उठते हो ना, एक तो तब बहुत इंपॉर्टेंट है, तब करना है, और रात को सोने के टाइम, सोने से पहले आपने ब्रश करके अपने टीथ को क्लीन करके आपने फिर सोना है। We wash our mouth after every meal. और खाने के हर, जैसे सुबह ब्रेकफास्ट किया, बाद में लंच, देन डिनर, तो खाना खाने के मील के बाद अपना माउथ आउटर से क्लीन करना है, इनर एंड आउटर दोनों तरीके से हमने अपना माउथ क्लीन करना है और दो टाइम ब्रश करना है। We take a bath daily. हम क्या करते हैं, रोज़ नहाते हैं। कभी भी कुछ छुट्टी नहीं मारनी कि आज नहीं नहाना मम्मा कल नहाएंगे, ये सब कई बच्चे करते हैं जैसे विंटर्स में, पर नहाना रोज़ चाहिए। We clean our eyes, ear and nose. और नहाते समय क्या करना है, अपनी आईज़ को, ईयर्स को, नोज़ को अच्छी तरह से क्लीन करना है कि सारे बैक्टीरिया सब कुछ निकल जाए। We wear clean and iron clothes. We हमें क्या करना है, साफ सुथरे और प्रेस किए हुए कपड़े पहनने हैं। अगर हम यूनिफॉर्म भी पहन रहे हैं तो पूरी प्रेस की हुई अच्छी सी लगे तो वो पहननी है। We comb our hair neatly. और हमें कॉम करके हेयर रखने चाहिए। ये नहीं है कि बाल बिखरे हैं और हम स्कूल जा रहे हैं या किसी के घर जाने तो हम कॉम ही नहीं किए। We oil our hair regularly. हमें अपने बालों को अच्छा करने के क्या है, रेगुलरली उसको ऑयल लगाना चाहिए। तो ये चीज़ें थी हमें बॉडी क्लीन करने के लिए। तो आगे देखते हैं। We cut our nails regularly. और हैंड्स के जो ये नेल्स होते हैं इसको भी रोज़ काटना है रेगुलरली। रो, रोज़ तो बिग नहीं होंगे, पर जब भी बिग होंगे तो इसको मम्मा से कटवाना है। इसमें अगर बैक्टीरिया यहाँ पे पैदा हो गए तो वो आपके माउथ से आपकी बॉडी के अंदर जाएंगे और आपको बीमार कर देंगे। If we do not take care of our personal cleanliness we will unhealthy and sick. अगर हम अपने आप की सफाई बच्चों नहीं रखेंगे तो हम फिट नहीं रहेंगे और जल्दी से जल्दी बीमार होते रहेंगे। Look at Manu, he is sick and unhealthy. ये जो बच्चा है ये सिक है। कैसे? Manu does not brush his teeth. अब ये रोज़ ब्रश ही नहीं करता, दो टाइम भी नहीं करता, तो इससे क्या हो गया, ये एप्पल खा रहा है पर इसके एप्पल खाया, इसके टीथ में क्या हो गया, इसके दर्द होने लग गया। क्यों? क्योंकि इसकी ये टीथ स्ट्रॉन्ग नहीं है। और स्ट्रॉन्ग कैसे करेंगे टीथ? जब हम अपने दो बारी दिन में ब्रश करेंगे। Brushing help us to fight tooth decay. Brushing क्या, ब्रशिंग क्या हेल्प करती है? हमारे टीथ को ख़राब होने से बचाती है। Manu does not take a bath every day, और नहाता भी नहीं है रोज़। If we do not take bath regularly we smell. अगर रोज़ नहाओगे नहीं तो आपके पास कोई बैठेगा? बिल्कुल भी नहीं, कोई भी आपके पास नहीं बैठेगा, स्मेल आएगी। Manu does not comb hair, और अपने बाल भी ठीक तरह से वो नहीं रखता, खिलरे रहते हैं, बिखरे रहते हैं। If we do not comb our hair it itches, और क्या होगा, अड़के वगैरह पड़ जाएंगी और खारिश होनी शुरू हो जाएगी। तो ये चीज़ें ज़रूरी हैं। Manu does not cut his nails, और अपने हैंड्स के ये जो नेल्स होते हैं वो भी नहीं काटता, इतने इतने बिग करके रखे हुए हैं, इससे वो जल्दी इन आदतों से जल्दी वो बीमार पड़ेगा। Next is we see the pictures given below and tick the child you would be your friend. अब इन दोनों में से कौन सा बच्चा है जिनको आप अपना फ्रेंड बनाना चाहते हो? एक है जो गुड बॉय है, नीट एंड क्लीन उसने कपड़े पहने हैं, कॉम किया हुआ है और शाइन कर रहा है उसका फेस, और दूसरी साइड देखो गंदा सा बच्चा है, ना कपड़े क्लीन है ना कॉम किया है और स्मेल आ रही है। ऐसे बच्चे को फ्रेंड बनाओगे? नहीं, कभी भी नहीं। Always good. Good habits. अब कौन कौन सी आदतें हैं जो हमें अच्छी अपनानी चाहिए? Along with cleanliness we should also follow some good habits. Avoid talking और लाफिंग वाइल ईटिंग। जब हम खाना खाते हैं ना तो चुप करके हमें खाना खाना चाहिए, ज़्यादा बातें नहीं करनी चाहिए। उससे क्या होता है, हमारा ध्यान खाने की तरफ होता है, हम ईजिली धीरे धीरे च्यू करते हैं और खाना हमें हमारी हेल्थ को बढ़ाता है। तो हमें क्या करना चाहिए, अवॉइड टॉकिंग, बोलना नहीं चाहिए और हंसना नहीं चाहिए खाना खाते समय। नेक्स्ट कौन सी हैबिट है? पुटिंग पिन्स और शार्प ऑब्जेक्ट्स इनटू आईज और ईयर में हर्ट अस। और कोई भी शार्प नुकीली चीज़ अपने आईज में, ईयर में और नोज़ में नहीं घुसानी, इससे बहुत ज़्यादा हर्ट होता है, बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचता है। शेयरिंग और handkerchief and sharing of handkerchief and towel may cause infection. अब एक या एक बंदे को यहाँ पे ज़ुकाम खांसी है, वो अपना ही टावल दूसरे गर्ल को दे देता है कि तुम भी यूज़ कर लो, तो इससे क्या होगा, उसकी इन्फेक्शन इस गर्ल पे चलेगी। तो ये हैबिट कभी नहीं अपनानी।
ये वाली नहीं अपनानी और ये वाली भी बिल्कुल नहीं। Use hanky while coughing और स्नीजिंग। जब आपको खांसी आती है या छींकें आती हैं तो आपको क्या करना चाहिए, एक हैंकी पास रखना चाहिए। ये गुड हैबिट आपको अपनानी है। Biting nails can make us fall ill. फिर वही बात, अगर हम नेल्स काटेंगे नहीं और नेल्स बढ़ते जाएंगे तो कई बच्चों की आदत होती है उनको मुंह से काटना, तो मुंह में क्या जाएगी, वो नेल्स की गंदी बैक्टीरियाज जाएंगे, तो फिर आप बीमार पड़ोगे। तो ये हैबिट्स हमको नहीं अपनानी चाहिए। नेक्स्ट हमें दिया है something to do. Here are things which help to keep us clean. Find out the brand names of the following. यहाँ पे टूथपेस्ट है, जो बच्चों आप घर में यूज़ करते हैं टूथपेस्ट, उसका नेम देखो और यहाँ लिखो। बाथ सोप, नहाने वाला soap, hair oil, shampoo, toothbrush. जो जो आप यूज़ करते हो इन ब्रांड्स की चीज़ें नेम की, उनका नेम यहाँ पे आपने लिख देना है। Next is find out the different objects in the box given below and write the names against the correct statement. अब यहाँ से क्या आएगा, it make your teeth shine bright. वो कौन सी चीज़ है, वैसे तो सबने आपने फ़ोटो देख लिया पर फिर भी चलो करते हैं। यह कौन सी चीज़ है जो आपके टीथ को शाइन करवाती है? Toothpaste. You use me while taking bath. नहाने के टाइम हम क्या यूज़ करते हैं? Soap, bath soap. I trim your nails. कौन काटता है हमारे nails? Nail cutter. I make your hair healthy and not let them be rough. कौन सी चीज़ है? Comb. I help when you cough और स्नीज। क्या चाहिए जब हमें खांसी या जुकाम होता है, हमारे हैंड में क्या होता है? Hanky. Next is write good और बैड अगेंस्ट द फॉलोइंग. इसके आगे हमने गुड और बैड लिखना है, जो जो चीज़ें हमें दी गई हैं। I brush my teeth twice daily. मैं रोज़ दो बारी ब्रश करती हूँ, तो इसका ये गुड है। यहाँ पे हम क्या लिखेंगे? Good. I clean my nose with my sleeves. No, बाजू, बाजू से अपने नोज क्लीन करते हैं, ये आ गया bad. I wash my hands before and after meal, ये तो गुड हैबिट है। I spit on the floor, मैं फ्लोर पर थूकता हूँ, no, bad. I do not share my towel और hanky, it is a good, good habit. किसी के साथ हमने शेयर नहीं करना चाहिए towel. I bite my nails, ये तो बहुत गलत बात है। तो बच्चों इससे आपको पता चला ना कौन सी गुड और कौन सी बैड हैबिट है, तो वही आपने फॉलो करनी है। इस नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसके क्वेश्चन आंसर्स और एक्सरसाइजेस। Thank you.